देखिए, यूं तो भारत को वैसे युवाओं का देश कहा जाता है और भारत के अंदर इतने युवा हैं जितने पूरी अमेरिका की जनसंख्या नहीं है, परंतु उसके बावजूद भी यहाँ भारत में इतने जो लोग हैं, वरिष्ठ जो नागरिक हैं, वो भी इस दुनिया में सबसे ज़्यादा भारत के अंदर हैं, क्योंकि यहाँ पर जो वरिष्ठ नागरिक हैं उनका एक अपना एक बहुत बड़ा तबका आज कहीं ना कहीं विक्टिमाइज है। विक्टिमाइज मतलब शोषित है। अब आप देखिए कि वरिष्ठ नागरिक जो पूरा जीवन भर अपना लगा देते हैं पूंजी बनाने में और बाद में उन्हें रोते हुए देखा गया है, शेल्टर होम्स में उन्हें देखा गया है, उनकी जो स्थिति है वो बहुत ही दयनीय भारत के अंदर कभी कभार नजर आती है। क्योंकि अब हम देखते हैं कि रोज़ नए नए जो भौतिकवादी जो लोग हैं, जो जो मेटेरियलिस्टिक सोसाइटी में रहने वाले, हमने कहीं ना कहीं बुजुर्ग लोग कहीं ना कहीं अपमानित हुए हैं। तो मैं आज आपको ये बताना चाहूंगा कि किस प्रकार जो भारत के बुजुर्ग हैं, जो भारत के वरिष्ठ नागरिक हैं, वो अपने हितों को सुरक्षित कर सकते हैं। देखिए, अगर कोई भी वृद्ध माँ बाप, सबसे ज़रूरी बात यह है कि अपने बच्चों से वो खाना खर्चा या मेंटेनेंस ले सकता है। वो मेंटेनेंस जो है वो सीआरपीसी की धारा 125 के अंदर में वो ले सकते हैं। दूसरी चीज़, जो वरिष्ठ नागरिक अधिनियम एक बना है, सीनियर सिटीजन एक्ट, वो बहुत ही सॉलिड और बहुत ही इफेक्टिव एक एक्ट है सीनियर सिटीजन एक्ट, जिसके तहत जो आ, कोई भी वरिष्ठ नागरिक जो 60 साल से ज़्यादा का है वो एडीएम और एसडीएम के पास, सॉरी एसडीएम के पास में वो अप्रोच कर सकता है, मिल सकता है और एक सिंपल एक पनिश एक सिंपल एप्लीकेशन लिख सकता है। देखिए, मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि अगर कोई भी वरिष्ठ नागरिक अपने बच्चों से, अपने लड़के से, अपनी बहू से, अपने पोतों से परेशान है और उसे घर से बेदखल कर दिया गया है या उसके घर पर कब्जा करने की नीयत से उसी के परिवार वाले उसको परेशान कर रहे हैं, तो वह सीनियर सिटीजन एक्ट के माध्यम से जो कंसर्न उनके एरिया का जो एसडीएम है उनके पास जाके एक सिंपल एप्लीकेशन लगा सकते हैं और उस एप्लीकेशन के आधार पर जो एसडीएम है वो आपके मकान को खाली करा के देगा। देखिए, इस एक्ट के बनने का, सीनियर सिटीजन एक्ट के बनने का सबसे ज्यादा फायदा यह है कि अगर आप सिविल कोर्ट में इस केस को फाइल करेंगे, सूट फॉर पोजीशन अगर आप फाइल करेंगे और अपनी प्रॉपर्टी को लेने के लिए फाइल करेंगे तो उसमें हो सकता है सालों लग जाए, परंतु सीनियर सिटीजन एक्ट के अंदर में दो या तीन महीने के अंदर आपके फेवर में डिसीजन आएगा और उसकी जो अपील होगी वो पहले डिवीजनल कमिश्नर के पास होगी और फिर हाई कोर्ट के पास होगी। तो और उसके अलावा सीनियर सिटीजन को वो सारे अधिकार प्राप्त हैं जो कि एक भारतीय नागरिक को होने चाहिए। लेकिन एक आ, हर डिस्ट्रिक्ट में दिल्ली पुलिस, जैसे अगर हम दिल्ली की बात करते हैं तो दिल्ली के अंदर सीनियर सिटीजन सेल एक डीसीपी के मार्फत बनाई जाती है, जिसके अंदर जो जो लोकल, जो हमारे स्थानीय जो senior citizens हैं उनका डाटा दिल्ली पुलिस रखती है। इसके अलावा जो है senior citizens को स्पेशल प्रोटेक्शन भी मिलती है।
वो कहीं जो राज्य सरकार के द्वारा भी मिलती है। और इसी संबंध में हमने देखा है कि प्राय जो senior citizens हैं उनके बच्चे उनकी देखभाल नहीं करते, और अगर उनके बच्चे देखभाल नहीं करते तो वो अपने बच्चों से मेंटेनेंस भी ले सकते हैं और अपना जीवन यापन खुशी पूर्वक कर सकते हैं। और इस आ, आ, कारण जो आ, हमारे समाज के अंदर एक जो जनरेशन गैप सीनियर और आ, जो सामान्य लोगों के बीच में हुआ उसे हमें ख़त्म करना चाहिए। और इस बाबत अगर आपका कोई भी सवाल हो कि senior citizens के क्या अधिकार हैं, क्या उनको परेशानियां सामने आ रही हैं, क्या उनके पड़ोसी उन्हें परेशान कर रहे हैं, बेटा बहू उन्हें परेशान कर रहे हैं या कोई गुंडे बदमाश उन्हें परेशान कर रहे हैं, तो इन सभी सवालों के जवाब हम आ, हम आ, देने के लिए तैयार हैं। अगर आप हमसे संपर्क करोगे और सवाल हमें भेजोगे तो हम एज सुन एज पॉसिबल आपकी मदद भी करेंगे और आपको आपके सवालों का हम उत्तर भी देंगे।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।